Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं।
अक्सर मैं धम्म की वीडियो बनाता हूँ क्योंकि धम्म की वीडियो से ही काफ़ी सारी जानकारी लोगों तक पहुंचाई। तो कई बार लोग मुझे समझ लेते हैं कि मुझे धम्म के बारे में सारा सारा बिल्कुल अच्छी तरह से जैसे होता ना रटा हुआ तोता ऐसे है। तो कई बार मुझे बैठा देते हैं कि आप त्रिशरण कराओ, पंचशील कराओ। तो त्रिशरण तो ठीक है, मैं करा देता हूँ, पर पंचशील में पंचशील के क्रम भूल जाता हूँ। पांचों सील याद रहते हैं, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं सीलों के एक एक शब्द का अर्थ बता सकता हूँ, वो अर्थ भी बता सकता हूँ जो आज तक किसी ने नहीं बताया, पर सीलों के क्रम मुझे आज तक याद नहीं रहते। तो देहरादून के अंदर जब मैं, उन्होंने कहा जी कि आप पंचशील त्रिशरण कराओ, तो मैंने पंचशील कराए और वो तीसरा चौथे पे हो गया होगा, चौथा पांचवें पे, मुझे पता नहीं, मुझे आज तक याद नहीं रहता। तो कहने लगे जी कैसा धमका बताने वाला है, इसको तो सीलों के क्रम भी पता नहीं है, ये क्या धर्म बताएगा। तो मैंने कहा भाई ये तो बात बिल्कुल सच है कि मैं ऐसा ही बताने वाला हूँ, मुझे सीलों के क्रम पता नहीं है, मगर मुझे ये पता है कि ये पांचों हैं और ये पांचों वारित नियम हैं। तो मैं कोई वारित नियम नहीं बता सकता कि ये वारित क्यों होते हैं और क्यों नहीं होते हैं, और वारित से कितने शब्द बने हैं ये तो मैं कोई नहीं बता सकता, और इसको वारित क्यों कहते हैं ये नहीं बता सकता कोई, मैं बता सकता हूँ। तो दरअसल क्रम के बारे में जब उन्होंने कहा तो मैंने कहा भाई तू मुझे ये बता दे कि भगवान बुद्ध ने जो ये क्रम दिए थे, कहाँ दिए थे, कैसे दिए थे, कब दिए थे और क्या इस क्रम के बारे में बोला है। तो कोई बता नहीं पाया कि ये क्रम क्यों दिए, कैसे दिए, क्योंकि भगवान बुद्ध तो है नहीं। और जो संत होते हैं जो वो कहते हैं, कब कहाँ कहते हैं और लोग उसको कैसे क्रम में करते हैं वो अलग बात है, पर सार में जाना चाहिए, वो किस पर्पज के लिए कही है वो जाना चाहिए। आज सम्राट अशोक यानी धम्म चक्रवंतु, इसको जो बोलते हैं ना धम्म चक्रवती सम्राट, तो ये जो ओरिजिनल शब्द है ये है धम्म चक्रवंतु, जहां ऊ लगा देते हैं यानी वाला। धम्म माने जो धम्म चलता है प्राकृतिक नियम, और चक्र माने धर्म का चक्र, यानी जिसको आप आठ तिली का अष्टांगिक मार्ग का चक्र बोलते हैं, या जो यहाँ फोटो में लगा हुआ है, या बारह तिली का, या चौबीस तिली का, या अड़तीस तिली का। तो वो जो धम्म चक्र है आठ तिली वाला, आठांगिक मार्ग वाला, उसको चलाने वाला, उसको घुमाने वाला। और पियदस्सी बोलते हैं, नाम उसका प्रियदर्शी है वैसे तो जो हिंदी में है, मगर पाली में पियदस्सी बोलते हैं। पियदस्सी मतलब जिसका दर्शन प्यारा है, जिसको देखने से अच्छा लगता है, प्रिय लगता है। और समरठ, समरठ का मतलब है जिसका राष्ट्र समता पर आधारित है। वैसे तो सम्राट बोलते हैं, सम्राट का मतलब होता है समता पे आधारित राष्ट्र, और सम्राट का मतलब सम्राट से सम्राट बना है। और फिर अशोक बोलते हैं, अशोक का मतलब अशोक, जिसको शोक नहीं। और फिर बोलते हैं उसको महान, मैं हान, जिसके महा के बाद में जो न लग जाता है तो नाउन बन जाता है, यानी कि जो बड़ा है, महा माने बड़ा है। तो जितना भी आप सम्राट अशोक के बारे में, यानी धम्म चक्रवंतु पियदस्सी सम्राट अशोक महान के बारे में दो जयंतियां मनती हैं। एक जयंती अभी पहले गई थी, एक अभी आई है। कॉन्फ्लिक्ट है क्योंकि ओरिजिनल डेट का किसी को पता नहीं है, चलता है बस कहीं से कुछ मिल गया तो चल गया, फिर मान्यता हो जाती है। बुद्ध के बर्थ की भी मान्यता है, लोग बैठे उन्होंने एक मान्यता की और मान्यता फिक्स हो गई, पूरा tripitika पढ़ा, साहित्य पढ़ा, वो सारी सारी चीजें, डेट फिक्स का पता नहीं चलता क्योंकि डेट कैलेंडर नहीं है, कुछ नहीं है, पत्थर है तो पता नहीं चल पाता। तो वैसे दो डेट चलती हैं, अच्छी बात है, दो चलती हैं। हमारे महान पुरुषों की तो हर महीने कोई ना कोई डेट आनी चाहिए। मैं तो कहता हूं कि बुद्ध के बारह बर्थडे होने चाहिए और सब मनाएं, क्योंकि इस बहाने हम उनकी जानकारी, उनकी बात रिपीट करते रहते हैं, उसका जप करते रहते हैं, जप्ती करते रहते हैं। ये जप और जप्ती बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है और पाली का ही है। तो सम्राट अशोक की सारी बातें आपको किताबों में मिल जाएंगी, लेख मिल जाएंगे, आलेख मिल जाएंगे, शिलालेख मिल जाएंगे। और अब तो रिसर्च चल रही है तो ये भी पता चलेगा कि उनका राज्य कैसे चलता था, उनका संविधान कैसे चलता था, राज्य में शासन कैसा था, शांति कैसी थी, बहाली कैसी थी। आप जितना भी पढ़ोगे किताबों में यही मिलेगा, पर उन सफेद पन्नों में सफेद स्याही से क्या लिखा हुआ है, व्हाइट पेपर पे व्हाइट इंक से क्या लिखा हुआ है, वो जो अशोक ने पत्थर पे लिखवाया उस पत्थरों के पीछे क्या लिखा हुआ है, जो गुदा हुआ नहीं है, जो एनग्रेविंग नहीं है, और जो प्लेन है, सपाट है, वहां भी कुछ अक्षर लिखे हुए हैं। आप अगर बाबा साहब के अनुयायी हो और बुद्ध के अनुयायी हो तो सफेद स्याही से सफेद अक्षरों को पढ़ना सीख लो। अगर सीखोगे नहीं और सफेद पेज पे काली स्याही के अक्षर ही पढ़ते रहोगे तो आप उन्हीं अक्षरों में उलझे रहोगे। जब सम्राट अशोक की बात चलेगी तो आप उस ये पूछना कि सम्राट अशोक ने जो महाभारत बनाया था वो महाभारत कहाँ है।
और महाभारत से भारत कैसे रह गया? फिर आप ये पूछना कि क्या महाभारत सम्राट अशोक से, सम्राट अशोक से पहले किसने बनाया? और इसको टुकड़े करने वाले कहाँ गए? कौन इसको भारत को, महाभारत का टुकड़े करने वाले वो कौन लोग थे और वो कहाँ छुपे बैठे हैं, वो किधर चले गए? फिर आप ये पूछना कि वो कौन लोग थे जिन्होंने सम्राट अशोक के पत्थरों को तोड़ा? क्योंकि आप एक ही बात बोलोगे कि पत्थरों पे ऐसा लिखा, ऐसा राज था, वैसा राज था, मगर कहीं भी आपका ध्यान इस तरफ़ नहीं जाने दिया जाएगा <coughs> कि पत्थरों को तोड़ने वाले लोग कौन थे। आपको भटका देंगे, वो कहेंगे पत्थरों को तोड़ने वाले किसी दूसरे धर्म के, किसी दूसरी मान्यता के लोग थे जो उस देश के नहीं थे। तो दूसरी मान्यता के या दूसरे मज़हब के जो लोग हैं, वो तो जब पैदा हुए थे वो अशोक के बहुत बाद पैदा हुए, चौदह सौ साल पहले पैदा हुए और भारत में तो बहुत बाद में आए हैं। भारत में तो अभी आए हैं सात सौ आठ सौ साल पहले और सीधे अशोक तक नहीं पहुँच गए। उन्हें क्या पता कौन अशोक, कैसे पत्थर क्या नहीं है, वो तो पहले ही टूटे पड़े हैं। तो कोई भी मान्यता या कोई भी मज़हब या कोई भी मान्यता का व्यक्ति भारत में उनको तोड़ने नहीं आया और तोड़ने वाला छुप के बैठा हुआ है, अपनी पहचान निकलने से डर रहा है। इसलिए दूसरों के नाम लिख देता है कि ये उसने तोड़ा, उसने तोड़ा, और वो बात सर्टिफाइड नहीं होती। क्योंकि जब आप अशोक महान का ज़िक्र करोगे, सम्राट का ज़िक्र करोगे, तो आप इस बात का ज़िक्र करोगे कि उसके पत्थरों में जो समता का संविधान लिखा हुआ है, इस समता के संविधान से चिढ़ कौन रहा था, परेशान कौन होता? तो आपको बता दिया जाएगा कि बाहर का था, इधर का था, उधर का था, मगर आप सहज ज्ञान से, किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सहज ज्ञान से खाली डेट ही पता कर लेना, तो आपको पता चलेगा कि जब वो तोड़ा गया, जब वो हटाया गया, तो बाहर का आदमी कोई नहीं था। दो लोग तो थे यहाँ पे जो हम ज़िक्र करते हैं, एक तो समण थे और एक वमण थे। तो समण तो अपने राजा का, अपने सेनापति का, अपने जो साइंटिस्ट हैं, जो वैज्ञानिक हैं, जो डॉक्टर हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो किसान हैं, जो कृषक हैं, सारे समण हैं। तो समण तो अपना राज्य क्यों तोड़ेगा, क्यों अपने पत्थर तोड़ेगा, वो तो उसके फ़ायदे की बात है। तो आपका दिमाग इस बात में जाना चाहिए कि जो तोड़ने वाले लोग हैं वो कौन है। इतिहास को उस हिसाब से मत देखो जो आपके हाथ में किताब दे दी गई है, इतिहास को उस हिसाब से देखो जो किताब आपके हाथ में दी नहीं गई है, वो किताब कहाँ है। जब आप पढ़ो कोई भी हिस्ट्री तो उसमें ये देखना कि इसमें मैं कहाँ हूँ, यानी हम कहाँ हैं इसके अंदर, क्योंकि हम तो हैं। अगर हमारा अस्तित्व है और हम यहाँ अथी हैं और हमारी एग्जिस्टेंस यहाँ है और हमारी एग्जिस्टेंस करोड़ों में है और 120 करोड़ों में है, तो अगर पन्ने लिखे जाएँगे इतिहास के 135, तो 15 पन्ने तो दूसरे हो सकते हैं, पर 120 पन्नों में तो हम होने चाहिए जब इतिहास लिखा जाएगा, क्योंकि इतिहास अगर लिखा जाए ठीक है तो कहानी पूरी लिखी जाएगी। तो वो 15 पन्ने तो दिखाई देते हैं, वो 120 पन्ने कहाँ हैं? और जो 15 पन्ने हैं उन पन्नों में हम कहाँ हैं?
ये आपको ढूंढना पड़ेगा। और वो जो अक्षर लिखे हुए हैं वो उनके बीच में है, बिटवीन द लाइंस हैं। जो लाइंस होती हैं, ब्लैक लाइंस होती हैं, उनके बीच में जो व्हाइट लाइन होती है उस पर वो लिखे हुए हैं। अगर वो पढ़ने आपको आ गए, अगर वो समझ में आ गया तो दुनिया की सारी किताबें समझ में आ जाएंगी आपको। और अगर आप उन काली लाइनों में उलझे रहे तो आप एक तरह से कॉपी पेस्टर बन जाओगे। जैसे आजकल हम फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे किसी का मैसेज उठा के किसी का कॉपी कर देते हैं, किसी का उठा के किसी का कॉपी कर देते हैं, बिना सोचे समझे कि क्या चल रहा है क्या नहीं है। फिर तह तक नहीं पहुंच पाओगे, फिर जान नहीं पाओगे कि ये चीज चल क्या रही है और चला कौन रहा है और क्यों चला रहा है। इसलिए किताबों पे ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए, किताबों के बीच में जो लाइन है उसको पढ़ के उस पर भरोसा करना चाहिए, सहज ज्ञान पे। किसी भी महापुरुष ने ये नहीं कहा है कि किताबों पे भरोसा करना चाहिए, सभी महापुरुषों ने ये कहा है कि तर्क पे कसना चाहिए, सहज ज्ञान से बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए और लगातार लगातार तर्क शक्ति बढ़ाते रहना चाहिए। अगर आप तर्क शक्ति नहीं बढ़ाओगे, अगर आप उन किताबों के आर पार देखने की क्षमता नहीं बढ़ाओगे, तो उन वो किताबें आपको गुमराह कर देंगी, गुम कर देंगी, क्योंकि वो आपकी नहीं है, उसमें आपकी हिस्ट्री है नहीं। अगर आपकी हिस्ट्री होती तो बताया जाता कि आपका जो सम्राट ashok है उसको इसलिए सम्राट बोलते थे क्योंकि उसका समता का राष्ट्र है, और समता के राष्ट्र को तोड़ दिया। ऐसा कौन व्यक्ति है जो समता के राष्ट्र का दुश्मन है, और वो है कहाँ, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, कौन बताएगा? वो व्यक्ति तो आपको बताएगा नहीं। पागल है क्या कि आपको किताब में लिख के अपना नाम बता देगा, पता बता देगा कि मैंने महाभारत का भारत बनाया? ये तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि आपके महाभारत को भारत किसने बना दिया और ये कहाँ से चला आ रहा है। जो लोग ये कहते हैं कि अखंड भारत और विशाल भारत और पुराना भारत है, वो लोग कभी ये नहीं बताते कि जो विशाल भारत अखंड भारत था, इसका टुकड़े टुकड़े भारत कैसे हो गया, क्या दिक्कत हुई, किसने की, कौन लोग हैं। इतना आसान तो है नहीं। तो इसलिए वो लोग डरे बैठे रहते हैं कि कहीं अगर सम्राट ashok दोबारा वापस आ गए तो लोग ये पूछना शुरू कर देंगे कि सम्राट ashok गए क्यों थे और वो कौन से महानुभाव हैं, कौन से वीर लोग हैं, कौन से कायर लोग हैं जिन्होंने सम्राट ashok के साथ घात किया, और वो कौन से घातक हैं और वो घात अभी भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये आपको समझ में आ जाएगा। इसलिए आप ध्यान दोगे कि सम्राट ashok की जो जयंती है वो अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए अंतर्राष्ट्रीय? क्योंकि भाई वो अंतर्राष्ट्रीय आदमी है, वो अंतर्राष्ट्रीय आदमी है, वो अफगानिस्तान में भी है, वो पाकिस्तान में भी है, वो बांग्लादेश में भी है, वो मालदीव में भी है, वो श्रीलंका में भी है, वो बर्मा में भी है, वो नेपाल के अंदर भी है और ऊपर जो देश है उसके अंदर भी है। तो वो इन सारे देशों में महाभारत में है। आज उसके महाभारत के टुकड़े हो गए, पर उसका अंतर्राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय या इंटरनेशनल स्टेटस खत्म नहीं होता उसका, क्योंकि उसका नक्शा आज भी है भारत के अंदर कि कितना बड़ा साम्राज्य था और कितना बड़ा उसका सम्राट था।
तो उसकी जयंती अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए, अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए। तो कौन लोग हैं जो उसकी जयंती भारत में भी नहीं मनाने देना चाहते और उसके नाम पर छुट्टी होनी चाहिए? तो उसके नाम पर छुट्टी की तो बात छोड़ो, उसका राष्ट्रीय कार्यक्रम भी नहीं आता। जिसकी मोहर लगी हुई है, जिसके हर व्यक्ति की जेब में नोट रह जाता है, जो सारे के सारे पूरे संविधान का चिन्ह बना हुआ है, हर एक राज चिन्ह बना हुआ है, जो शेर की तरह चारों शेर दहाड़ के जिसने बनाए, जिसके शेर बने होते हैं, उसकी छुट्टी नहीं होती, उसके सरकार कार्यक्रम नहीं लगाती उसके। मतलब अपने सबसे महानतम राजा का कार्यक्रम नहीं लग रहा है, इसको कौन सोचेगा, इसको कौन बताएगा, इसको कौन देखेगा? इसलिए सम्राट अशोक की जो जयंती है वो आप बहुत कम में निपटा लेते हो। इसको तीन दिन पहले स्टार्ट करना चाहिए और सात दिन बाद तक चलाते रहना चाहिए। दस दिन तक लगातार रटते रहना चाहिए, जप करते रहना चाहिए, जप करते रहना चाहिए, जप भी करते रहना चाहिए। जप क्यों करना चाहिए? ये जो जप है और जो जपती है, ये हमारी प्रक्रिया है। पहले हम अपने बच्चों को, क्योंकि पहले किताबें नहीं थी, कंप्यूटर नहीं थे, स्लेट नहीं थी, पत्थर था, तो पत्थर पर लिखते थे या बोल के सुनाते थे, तो याद रहे कि क्या बात बताई है और कौन सी बात है, तो उसको कहते थे कि इसको रिपीट करो। तो कोई कोई बच्चा ऐसा होता था जिसकी मेमोरी ज़्यादा काम नहीं करती थी, तो उसको कहते थे 108 बार रिपीट करो, आठ बार रिपीट करो, सोलह बार रिपीट करो, एक हज़ार आठ बार करो, उसको ऐसी संख्या बताते थे। ये हमारी कल्चर है और उसको रिपीट करते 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 पक्का कर देते। और मुहावरा हमारा है कि जिसको भी हम रिपीट करते हैं या जिसको सुमरन करते हैं, याद करते हैं, उस जो जड़ होता है उसके अंदर भी जान पड़ जाती है, यानी कि वो याद हो ही जाता है उससे। क्यों याद कराते थे? क्योंकि शिक्षा हमारे पास थी, एजुकेशन हमारे पास थी, जागृति हमारे पास थी, हम ही को याद करना पड़ता था। बुद्ध की बातें, अशोक की बातें, अशोक का संविधान पहले पत्थरों पर लिखा होता था, तो याद करोगे तो याद रहेगा क्या नियम है क्या नहीं है, तो उसके सूत्र उसके दोहे होते थे जिससे लोगों को आसानी से याद करें। तो कभी आप ये खबर सुनते होगे, देखते होगे व्हाट्सएप पे या कहीं पेपर चलता है कि भाई ये जो पेपर पर लिखा हुआ है, ये जो इस पेपर को आप दस बार या इस पोस्ट को हजार बार आगे भेजोगे तो आपका लाभ होगा। ये जो इसमें मैं भेज रहा हूँ इसको जप न करें, सुबह सुबह जो लोग इसको दस आदमियों को आगे भेजेंगे और वो दस को आगे भेजेंगे तो उसके साथ में दो चीज लगा देते हैं कि आपका बेटा सुरक्षित रहेगा, आपके घर में पैसा आएगा। यानी कि सिखाने का जो जप करने का तरीका है आसान ये निकाला हमारे लोगों ने कि इसके साथ में या तो भय जोड़ दो या इसके साथ में लालच जोड़ दो। तो कहते हैं भाई जप करेगा याद करेगा तो तेरे को मिठाई मिलेगी, मिठाई से नहीं मानता खा के भाग गया तो कहते हैं तू जप कर तो तेरा लाभ होगा, तब भी नहीं मानता तो कहते तू इसको याद कर जप कर, अगर जप नहीं करेगा तो तेरा नुकसान होगा, तेरी टांग टूट जाएगी, तेरा कान टूट जाएगा, तेरे बाल टूट जाएंगे, तो डरा देते। तो लालच से माने और या भय से माने, मगर याद कराना है। वही याद कराने का तरीका हमारा हमारे ही अगेंस्ट में आ गया। बुद्ध की बातें जप कराने की बजाय जप्ती कराने की बजाय हमको इधर उधर की बातें जो बुद्ध के अगेंस्ट में थी, जो हमारी शिक्षा के अगेंस्ट में थी, वो देने लगे और हम उनका जप करके डरने लगे। मगर अब हमें ज़रूरत है अपने असली जप की। जप्ती करनी है हमको, जपता करना है तो असली क्या करना है? एक पोस्ट बनती है we the people समर वो पोस्ट आपके व्हाट्सएप पे जाती है, एक वीडियो जाती है जो आपके व्हाट्सएप पे जाती है, कोई मैसेज जाता है जो आपके व्हाट्सएप पे जाता है, आपके फेसबुक पे जा जाता है कि हमको जुड़ना है, जोड़ना है। तो इसका आपको जाप करना है, इसका रिपीटेशन करना है, इसको जपना है, तो आपका लाभ होगा, तो आपके बच्चों का लाभ होगा और गारंटेड होगा। आप अगर अपने इन चीजों को जपोगे, जप्ती करोगे, इसको रिपीट करोगे, एक हजार आठ बार भेजोगे, सौ बार भेजोगे, सोलह बार भेजोगे, अट्ठारह बार भेजोगे, चौबीस बार भेजोगे, तीन सौ पैंसठ बार भेजोगे, अगर इसके साथ हम ये लगा दें कि अगर आपने नहीं भेजा तो आपकी टांग टूट जाएगी, आपका नुकसान हो जाएगा, तो आप भेज दो, क्योंकि फिर आप डर जाओगे। या आपको ये कह दिया कि आपको पैसा मिलेगा इसका, अगर आपने हजार आदमी को भेजा तो भी आप भेजोगे। मगर बुद्ध ने कभी भी ना तो डराया और ना ही लालच दिया। बुद्ध ने सिर्फ समझाया कि अगर आप इसका सुमरन करोगे, इसको जप करोगे, इसको याद करोगे तो ये आपके मन में बैठ जाएगा, फिर आप वैसे ही काम करोगे। तो जो, जो महायानी लोग हैं, जो महायान वाले हैं, वो आज भी जप पे चलते हैं। उनके यहाँ ओम मणि पद्मे हूँ बार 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 रटवाया जाता है और वो उनका फेमस जाप है जो चलते हैं, पूरी दुनिया उसको करती है, ताकि ओम मणि पद्मे हूँ यानी कि जो कमल के पुष्प वाले हैं वो मंगल करें, ऐसा करके वो याद करते रहते हैं। इससे अच्छी भावनाएं आती रहती हैं। मगर असली बात अब आपको करनी है, जब वही करना है मगर आइटम बदल देना है। आप ये मान के चलें कि आपको पूरे दिन में बाबा साहब की जितनी एज है या बाबा साहब का एक सौ इकतीसवां जन्मदिन है, तो आपको एक सौ इकतीस लोगों को ये भेजना है। क्या भेजना है? संघ कैसे काम करता है, संघ क्या चीज है, वी द पीपल क्या है, ये आपको ड्यूटी में निभाना है बिना डरे और बिना किसी लालच के, और ये मानते हुए कि ये हमें जप वाला काम करना ही पड़ेगा, ये जप हमारा नियम है। अगर आप इसको जपोगे नहीं और इसको आगे नहीं भेजोगे तो प्रचार प्रसार में आएगा नहीं, और जब प्रचार प्रसार में नहीं आएगा तो हार जाओगे। तो हारना नहीं है, इसलिए जपना है। और बार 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 अपना वीडियो बना के भेजो तो मन में पूरा कर लो कि इसको मैं तीन सौ आदमियों को आज भेजूंगा, तो कागज पर लिख लो कि तीन सौ आदमियों को भेजा या नहीं भेजा। तीन सौ आदमियों को भेजोगे तो आपके बच्चों को हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। कैसे लाभ होगा? आपने तीन सौ को भेजा, उस पर लिख दिया कि जो इसको पढ़े जो सुने तो आगे बीस आदमियों को भेजे।
तो मैसेज सर्कुलेट होगा तो जानकारी सर्कुलेट होगी। तो जानकारी क्या है? जानकारी है जुड़ेंगे जीतेंगे। जानकारी यह है कि जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। जानकारी यह है कि आपका एक संघ है। जानकारी यह है कि लोग इकट्ठे हो रहे हैं। जानकारी यह है कि यहाँ पैसे नहीं लिए जाते। जानकारी यह है कि हम बिना इकट्ठे हुए जीत नहीं सकते। जानकारी यह है कि संविधान उन्हीं की मदद करता है जो इकट्ठे हो जाते हैं। जानकारी यह है कि संघ शक्ति है। जानकारी यह है कि हम सारे बहन भाई हैं। जानकारी यह है कि हम हम पुराने राजा हैं। जानकारी यह है कि समण संघ बहुत प्राचीन है और ये हमारे बाप दादाओं का बनाया हुआ है। जानकारी यह है कि इसके अंदर राजनीति नहीं होती। जानकारी यह है कि ये यहाँ पर किसी भी हालत में cast की बात नहीं होती। जानकारी यह है कि यहाँ पद पोस्ट नहीं होता। तो ये जानकारी भेजोगे, जाओगे तो एक हज़ार आठ आदमियों को भेजोगे, आठ आदमियों को भेजोगे, सौ आदमियों को भेजोगे, अपनी उम्र के हिसाब से बना लो। कोई आदमी मान लो साठ साल का है तो नियम बना ले कि मैं तो साठ लोगों को भेजूँगा भेजूँगा अपनी उम्र के हिसाब से। इससे उम्र बढ़ेगी। उम्र इसलिए बढ़ेगी क्योंकि अच्छा काम करेगा और जितनी तेज़ी से हम इकट्ठे होंगे उतनी तेज़ी से हमारे अधिकार बचेंगे। ये काम हम पहले करते थे, हमारा जप चला गया, इसलिए आपने जपना है और इसको नियम बना लेना है। जपने का काम मोड़ दिया, कहाँ कर दिया? माला फेरते रहो, मन के फेरते रहो, क्या बोलते हैं, तख्ती पर लिखते रहो और कुछ नहीं करना। बेसिकली हमें अपने प्रचार के लिए ये काम करते थे कि बुद्ध ने कोई बात बताई, भिक्खु ने कोई बात बताई तो मुझे सौ लोगों को बतानी है। ये जपना होता था। वो जपना माना मल का माइक हो गया, हमारा मामला खत्म हो गया। हमको वो जपना और जपती कंसेप्ट दोबारा से लेके आना है और ये बनाना है कि जैसे मेरे बच्चे की आयु है चौबीस साल, तो भाई मैं अपने बच्चों की आयु के लिए इसे चौबीस बार भेजूँगा ही भेजूँगा। जैसे मान लो मेरे घर का नंबर है 127, तो मैं इसको 127 बार भेजूँगा भेजूँगा। आप कोई भी नंबर पकड़ लो जो आपको अच्छा लगता हो, आपके मन में ये हो कि ये नंबर मेरे लिए बहुत अच्छा है, वही पकड़ लो, उससे आपका काम बनेगा ही बनेगा। मगर ये करना है तो लालच और भय के बिना करना है। लालच भय से कराया जा सकता है। अगर मैं यहाँ ये बोल दूँ कि ये 202 आदमी है, अगर इन्होंने हर एक व्यक्ति को ये पोस्ट और ये जो आ, हमारी जो हैंडबिल है या जो हमारी मीटिंग्स की जो सूचना है, अगर ये कल को 50-50 लोगों को नहीं भेजी तो इनका भारी नुकसान हो जाएगा। सिर्फ इतनी सी बात अगर मैं आपके मन में डाल दूँ तो आप सारे भयभीत हो जाओगे, कोई काम करो ना करो, मगर 50 आदमियों को भेज दोगे। पर इससे हमारा नुकसान हो जाएगा। इससे नुकसान ये हो जाएगा कि जो विद्या, जो एजुकेशन, जो बुद्ध भय से मुक्त करते हैं, भय से जो मुक्त करते हैं उनको भंते बोलते हैं। जो भंत का भय का अंत कर देते हैं उनको भंते बोलते हैं। यानी जो इनका खुद को भय से मुक्त करने का काम है, भय का अंत करने का काम है, वो खुद भय बैठा रहे हैं तो उल्टा हो जाएगा, तो एजुकेशन उल्टी हो जाएगी, तो उसका फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा। इसलिए भय नहीं बैठाना है और ना ही लालच देना है, क्योंकि लालच में दिया हुआ काम आगे नहीं बढ़ता। इसलिए हम पैसे भी नहीं इकट्ठे करते। हमारे यहाँ कोई कोषाध्यक्ष भी नहीं है, हमारे यहाँ अकाउंट भी नहीं है, क्योंकि हम सेल्फ फाइनेंस पे अपने खर्चे पे चलते हैं, अपना काम खुद करते हैं।
लालच करने से स्वाभिमान गिर जाता है। हाथ उठा के कोई भी कहेगा, लाओ जी, मैं तुम्हारा एक हज़ार आठ बार भेज रहा हूँ, लाओ मेरे को सौ रुपये दे दो। फिर वो भेजे ना भेजे, मगर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि मन से आना चाहिए, अगर मन से आएगा तो जुड़ेंगे, अगर मन से आएगा तो जीतेंगे, क्योंकि काम मन का है। हमारा पहला जो धम्मपद है वो मन के ऊपर है। बाबा साहब ने कहा है कि मन को डेवलप करना है, मन से काम करना है, और हमारे संतों ने भी कहा है कि सारा काम मन से ही है। मन के ही मीत है और मन के ही दुश्मन है, कोई दुश्मन और मन के मीत बाहर नहीं होते, ये बिल्कुल क्लियर है। इसलिए सम्राट अशोक पे जो ये धम्मचक्रवंतु पियदर्शी सम्राट अशोक महान का जो दिन हम याद याद करते हैं, ये लगातार लगातार याद करते रहें और याद करते रहें उस पुरानी विरासत को और याद करते रहें अपने गौरव को और उसमें जीना शुरू करें और उसको जानना शुरू करें। पर अगर आपने जप नहीं किया तो सम्राट अशोक को याद करने में और पैदा होने में और भारत में फिर से महाभारत बनाने में हज़ार साल लगेंगे। पर आपने अगर जप बढ़ा दिया, याद करना बढ़ा दिया तो सौ साल में प्राप्त कर लोगे। और आपने आपका जप करना तेज कर दिया और दिन रात दिन रात जप करना शुरू कर दिया और लगातार इंफॉर्मेशन भेजी भेजनी शुरू कर दी तो दस साल में भी जीत सकते हो। और कहीं सारे लोगों ने जप करना शुरू कर दिया तो एक रात में भी बदल सकते हो। ये डिपेंड करता है कि आप कितनी तेज़ी से काम करते हो। क्रांति आपके दरवाजे पे, बदलाव आपके दरवाजे पे, सुख सुविधा आपके दरवाजे पे संविधान लेके खड़ा हुआ है। आप में कितनी जल्दी है, आप कितनी जल्दी चाहते हो, ये आपके ऊपर है। यहाँ पोर्टल के अंदर अगर कोई व्यक्ति व्यक्तिवाद में आ जाता है, कोई व्यक्ति छोटी छोटी बात में आ जाता है, सोच है सबकी, किसी की छोटी हो सकती है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि कोई साठ साल का, पैंसठ साल का आदमी हो और उसकी सोच बड़ी हो गई हो, और कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई बीस साल का आदमी और उसकी सोच बड़ी ना हुई हो। बुरा लग लग सकता है, पर हम क्या करें, बुद्ध का सिद्धांत है। बुद्ध ने तो साफ़ कहा हुआ है कि सात साल का बच्चा भी हर चीज़ से मुक्त हो सकता है, और सात साल के लोग अरहत हुए हैं, और सत्तर सत्तर साल के लोग अरहत नहीं हुए, उनको कई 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 जो बुद्ध के हिसाब से कहते हैं जन्म दिए फिर भी नहीं हुए। तो ये डिपेंड करता है कि आपका मन और आपकी सोच कितनी वाइड हुई है और आपने अपनी कितनी गंदी गंदी चीज़ें छोड़ दी हैं। गंदी चीज़ें मतलब लालच छोड़ दिया है, प्रसिद्धि छोड़ दी है, कोई मजबूरी है वो छोड़ दी है। जितनी जल्दी आप छोड़ते जाओगे उतनी जल्दी ही जप करते जाओगे, और जितनी जल्दी जप होता जाएगा उतनी जल्दी जीतना हो जाएगा। जप जीतना जल्दी ये सारे काम हो जाएँगे अगर आप मन बना लेंगे। जिसके मन बन जाते हैं उसको दुनिया की कोई ताकत रोक रोक नहीं सकती, और जिसके मन नहीं बनते दुनिया की कोई ताकत उसको जिता नहीं सकती, क्योंकि जीतना मन से है। जिसने मन को जीत लिया, क्या कहते हैं बुद्ध, जब वो मन को जीत लेते हैं और उनको एक व्यक्ति मिलता है जो कहीं किसी का चेला है, तो कहता है कि भाई आपके अंदर तो बड़ी चमक आ रही है, आप महान पुरुष कौन हो भाई, आप, आपके चेहरे पे चमक है, आपके चेहरे पे शांति है, कौन है कौन नहीं है। तो बुद्ध कहते हैं भाई मैं जिन हूँ। कह रहे जिन का मतलब? कह रहे भाई जिसने अपने आप को जीत लिया, मैंने तो अपने आप को जीत लिया है इसलिए मैं जिन हूँ। तो बुद्ध ये भी कहते हैं कि दुनिया में सबसे कठिन काम अपने को जीतना है और जो अपने को जीत लेता है वो कभी नहीं हारता। ये बात इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जब मूवमेंट में उतरते हैं तो भय नहीं आना चाहिए, डर नहीं आना चाहिए। कोई व्यक्ति अगर डरा हुआ है और डरा हुआ मूवमेंट में उतरेगा तो औरों को डराएगा, खुद तो डरा हुआ है ही, औरों को भयभीत करेगा। ऐसे व्यक्ति से सावधान रहना चाहिए, उसको कह देना चाहिए भाई तुम पहले अपना डर दूर दूर करके आओ। अगर बुद्ध के भंते नहीं होते जिनके भय के अंत हैं, वो लोगों को क्या सिखाते? जब बुद्ध के या बुद्ध के भिक्षु खुद ही डर डरे हुए हैं और वो सारी चीजों को देखकर डर रहे हैं और लोगों, तो फिर लोगों को तो भय ही बांटेंगे ना, डर ही बांटेंगे, फिर भंते कहाँ हुए? तो पहले वो अपने भय का अंत करके आते हैं, फिर लोगों से कहते हैं कि डरने की जरूरत नहीं है दुनिया के अंदर, तब लोग भय से मुक्त होते हैं। और बुद्ध कहते हैं जो अभय दान है वो सबसे दानों में जो अभय दान है धम्म दान के बाद आता है। अभय दान का मतलब क्या क्या होता है? अभय यानी जिसको भय नहीं है। बुद्ध ने जिसको अभय दान दे दिया, अभय दान का मतलब एजुकेशन दे दी कि अब ये डरेगा नहीं, तो अभय कर दिया उसको, बिना भय का कर दिया, तो वो पूरी तरह से सुखी हो जाता था। हम यहाँ जो लोग बैठे हुए हैं, हमको किसी भी हालत में डरना नहीं है और ये बात मन में भी नहीं ललानी है। कोई कोई कच्चा व्यक्ति हो सकता है, वो अपने मतलब के लिए बार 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 कहेगा अरे ऐसा हो जाएगा, अरे वैसा हो जाएगा। मैंने इतनी उम्र देखी है, जो लोग डरते हैं वो सबसे पहले मारे जाते हैं, क्योंकि आदमी मारने वाला डरे हुए को ढूंढता है। जंगल में जो शेर है, जब वो शिकार करने जाता है तो वो ये देखता है कि इनमें से <coughs> कौन सा जानवर है जो डर के भाग गया, उसको पीछे से पकड़ता है, उसको मारता है। और जो जानवर उसके सामने खड़ा हो जाता है एक साथ ना, फिर वो हमला नहीं करता, फिर वो देखता है, तोलता है कि अगर मैं हमला करूंगा तो इसके सींग मुझे मारेंगे या नहीं मारेंगे, क्योंकि सामने आ गया। इसलिए बाघ भी पीछे से हमला करता है, आगे से नहीं करता। जो लोग शहद तोड़, तोड़ने जाते हैं जंगलों में, वो क्या करते हैं, एक चेहरे का मुखौटा अपने पीछे लगा, लगा लेते हैं। तो बाघ को ऐसा लगता है कि इसका चेहरा है तो बाघ हमला नहीं करता, वो बच जाते हैं बाघ से। मगर जो मुखौटा नहीं लगाते पीछे आदमी का, उन पर बाघ हमला कर देता है और बाघ के हमले पीछे से होते हैं। इसलिए डरे हुए आदमी का मरना तय है। और कोई व्यक्ति अगर डरा हुआ है तो उसको कहो कि भाई तू पहले vipassana कर ले, साधना कर ले, अपना डर निकाल ले, तब इस मूवमेंट में आ।
अगर डरा हुआ आदमी के साथ मूवमेंट करोगे तो आपका डर आपके परिवार में फैल जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। बाबा साहब अगर कहीं डर जाते, सोचो आप जरा, बाबा साहब की पिटाई हुई, बाबा साहब की ठुकाई हुई, बाबा साहब को वहां लट्ठों से मारा गया, गालियां बकी होंगी, सामान फेंक दिया, क्या चौबीस साल का लड़का, चौबीस साल के थे उस समय, और लंदन से पढ़ गया जहाँ इज्जत मिलती थी, जहाँ कोई डर नहीं भय नहीं, वही सपना रहा होगा कि भाई यहाँ राजा के यहाँ आ गया हूँ तो राजा के यहाँ तो सब बराबर है, लंदन जैसा माहौल मिलेगा। पर ऐसा थोड़ी पता था कि फाइल मुंह पे फेंक के मारेगा, पानी देगा नहीं पीने के लिए, अबे तबे बोलेगा, मकान किराए को मिलेगा नहीं, और ज़्यादा पैसों से किराए का मकान भी लेंगे तो उस किराए के मकान से खींच के बाहर निकाल देंगे, सामान फेंक देंगे, और रात को शाम को जो कमाटी बाग के अंदर जाके रो-, रोना पड़ेगा और वहाँ करेंगे, ये सोचा नहीं होगा उन्होंने। पर अगर वो डर जाते इन सबसे तो यहाँ ना आज यहाँ आप होते और ना मैं होता। तो एक व्यक्ति नहीं डरा, ना बुद्ध डरे, ना बाबा साहब साहब डरे, तो हम यहाँ बैठे हुए हैं। इसलिए डर वाले व्यक्ति से सावधान रहना भाई, और उसको नमस्कार करना दूर से कि तू अपना डर दूर कर, या मूवमेंट तेरे लिए नहीं है। ऐसे व्यक्ति को बात भी नहीं करनी है, ये ध्यान रखना। इसलिए जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे। जो जो जुड़े हैं, जो जो अभय हैं, जो जो भंते हैं, वो हमेशा जीते हैं, हमेशा जीते हैं, हमेशा, कभी नहीं हारे। और जो डरे हैं वो कभी जीते नहीं। इसलिए हम निडर होके वाइजली संविधान के साथ में आगे बढ़ रहे हैं। काम बहुत बढ़िया चल रहा है। हम ग्यारहवें महीने का पूरा कर चुके हैं, बारहवें महीने में एंटर कर चुके हैं। दिल्ली की तैयारी सब करें। दिल्ली में हजार आने हैं, वहाँ जगह भी हजार ही के ज़्यादा की है नहीं, हो सकता है राशनिंग करनी पड़ जाए, क्योंकि जो लोग पहले पैसा जमा करा देंगे अपने खर्चे का, खर्चा उनका अपना है खाने पीने का, वो आ जाएंगे। जब वो लॉक हो जाएगा तो फिर माफ़ी मांग लेंगे कि अब जगह नहीं है, क्योंकि ज़्यादा लोग ठूसेंगे नहीं, गर्मी है वैसे भी है, ऐसा नहीं करेंगे कि उसमें ठुस ठुस के बैठे फिर फ़ायदा नहीं। सारे लोग आए गर्मी में परेशान हुए तो फिर बाद में कोई मीटिंग देख लेंगे। इसलिए जिनको आना है वो जल्दी जल्दी अपना, आ, वो भेज दें, क्योंकि यहाँ फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विस है। जो पहले आएगा उसकी एंट्री मा-, पक्की मानी जाएगी, जिसका खर्चा नहीं आएगा उसकी एंट्री नहीं मानी जाएगी, चाहे वो कुछ भी कर ले। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.